जिस तरीके से Champions Trophy में ये हार भारती टीम को देखने को मिली है कभी उम्मीद नहीं थी कि फाइनल में आकर इस तरीके से टीम इंडिया ने राश कर देगी इस Championship की चोटी की टीम इस Championship की Defending Champion लेकिन उस सब के बीच नतीजा कुछ ऐसा है जिस पर किसी भारती की टीम इंडिया को खुद विश्वास नहीं हो रहा होगा किस तरीके से बल्लेबाजू ने पूरी तरीके से सरेंडर कर दिया पूरी टीम इंडिया नहीं सरेंडर कर दिया पहले तो पाकिस्तान की टीम को 300 के पार जाने दिया 349 का जब लक्षे सामने था एक-एक कर बल्लेबाज शुरुआत की जो 16 गें थे उसमें दो जो हमारे सबसे बड़ी उमीद थे टीम इंडिया के पहले तो ओपनर रोयच शर्मा उसके बाद कप्तान विराट कोली दोनों पविलियन रवाना हो चुके थे एक दफा थोड़ी देर के लिए मैच में लगा जब हादिक पांडिया रन बना रहे था लिए 6 विकेट तब भी गिर चुके थे लेकिन एक अजीब से रन आउट में वो भी उनका भी विकेट चला गया और आखिर कार पूरी टीम इंडिया सिमट गई एक ऐसे टोटल पर जहांपर 180 रन से पाकिस्तान ने जीत हासिल कर ली है मदन लाल जी हमारे साथ स्टूडियो में मौझूद हैं विकरान गुपता ओवल के बाहर से हमारे साथ जुड़ चुके हैं विकरान नाउमीदी की भी हद इसी को कहेंगे कि एक ऐसी बहतरीन टीम ऐसा नहीं यह टीम इंडिया खराब हो जाती है एक ऐसी बहतरीन टीम जिसने इतनी करारी शिकस्त को आज जेला है चैंपिन्स ट्रोफी के फाइनल में सही बात है श्वेता और बाट डे सुबह से ही क्योंकि जब विकेट मिला भारक को नो बॉल पर कैच हुआ उस वक्त लग रहा था कि साइन्स अच्छे नहीं है पाकिस्तान की पहले टारीफ क्योंकि एक ऐसी टीम तो नीचे जो उपर आई एक ऐसी टीम तो डो साल पहले इसलिए कौलिफाइग कर पाई थी क्योंकि वो जिमबाबवे नहीं गई जिम्बाबवे जाते शायद पहला मैच हार जाते तो वेस्ट इंडिस क्वालिफाई करता अब अंताजा लगाईए आठ नमबर की टीम अगर आज जीती है तो ए वो टीम डिजर्व करती थी जीतना दूसरी बात ये कि भारत ने आज वाकि में वो कहते हैं ना कि हाथ में प्लेट में डाल कर उनको मैच दिया टॉस जीत कर आपको पहले गेंबाजी करनी थी वो सही था फैसला लेकिन आज जो मैं क्रिकेट देख रहे हैं श्वेता यहाँ पर पांच फिल्टर अगर सर्कल में है और जिस तरह से और पाकिस्तान किसने सोचा था था कि बैटिंग इतनी इच्छी करेगा हमें था कि उनकी गेंबाजी थी आपको याद होगा ब्रेक शोव में भी श्वेता हम मिले थे हमने का था ना उमीद तो नहीं होंगे लेकिन लोग मैं अभी मैदान से बाहर आया हूँ और भारती फै पाकिस्तानी फैंस और ऑबिसली आ उनकी जीत है जजबा और चूंकि सोचल मीडिया पर भारत पाकिस्तान का बड़ा लडाई चल रही है ना तो पाकिस्तानी फैंस काफी। जीत के बाद काफी उनका शोर, हडला गुला चल रहा था तो किसी एक ने मुझे कहा कि भई आप ICC के फाइनल में खेल रहे हो और इतना बड़ी हार तो मैंने उनको कहा यार 99 वर्ल्ड कप यहीं हुआ था पाकिसान की टीम भी 120 ओलोट हो गई थी तो ऐसा नहीं है लेकिन हाँ अगर आगे चलकर विराट कोली की इस टीम को चैंपियन बनना है तो कई कमिया आज दिखने हैं जैसे मैंने पहले भी कहा था शुटा जीतते हुए तो कमिया नहीं दिखती हैं हादने में दिख गई आज अश्विन जड़ेजा जहां पर गेंट टर्न नहीं होगा इनफेक्टिव हैं आपको रिप्लेस्मेंट्स चाहिए आपको वराइटी चाहिए आप तॉप तीन बले बाजू की सिर पर खेट रहे थे शिकर, रोहित और विराट वो हर मैच में रन बना रहे थे आप रन बना रहे थे तो ये आज दबाओ का मैच था मेरा अभी भी मानना है कि अगर आप इन पचास ओवर को रिप्ले करें तीन सो चालिस का दुबारा से टार्गेट हो और अगर नहीं गेंट पर रोहित शर्मा विराट आउट ना होते तो हो सकता है भारत तीन सो चालिस करता लेकिन मैंने सोचा नहीं था कि ड्रेसिंग रूम इतने हलके से और इतनी आसानी से हार मानने है वाकिए बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा जो डिप्रेशन हो दी है सभी भारतिये फैंस को विकरांत क्या कहें जिस तरीके से हम लगातार बात कर रहे थे हाले कि एक थोड़ी सी खुशी इस तरीके से आई कि हौकी जो की हौकी का मुकाबला लीग का मुकाबला जो चल रहा था लंडन में ही वहाँ पर पाकिस्तान को साथ एक से शिकस दी है लेकिन चुकी हम लगातार क्रिकेट की बात कर रहे हैं हम ऐसा नहीं कहेंगे कि चलिए महा की जीत हो गई है तो यहां नहीं इस टीम से ऐसी अपेक्षा नहीं थी ठीक है हमारी टीम उतना अच्छा के लिए ठीक हाज अच्छा नहीं के लिए मैच में होता ही बड़ लेकिन जो केदर जादे हैं जैसा के वो कुछ पता ही नहीं हमको पता है का आप सिचुएशन देख रहे हैं पांच फिकट गिरे हैं आदिक पांड़ है दोनों आप में बैट्समान हैं उसके बाद में पीछे कोई प्लेर्स नहीं है आप ऐसे कैसी शॉ चाहिए जैसे रिविराट कोली है जैसे रोइट शर्माज शेकर्दावने ने चाहिए अगर आप इस प्लैटफॉर्म पे अगर आप मैस कोई नजदिक नहीं ले आ सकते तो फिर आप खेल लेका हो ही नहीं बड़ लेकिन पाकिस्तान टीम को हम दाद देनी चाहिए उन्हों गेम को चलाते हैं को कि देखिया गेंग मूव कर रहा है मुझा मूव कर रहा हो तब आप चांसे ज्यादा होते हैं आउट होने के एक उनका कैच भी ड्रॉप हुआ अपर उसी टाम पे इनको तोड़ा सा इसको संबल जाना चाहिए था कि मैं थोड़ा सा गेम को ब्लॉक करत मैं वो मैज कभी भी नहीं जी सकते हैं अगर मैं हम 6-7 विकेट भी डाउन होते हैं तो हम मैज जीते हैं